दोस्तों आज यहाँ पे Airtel ने अपने यूजर्स को बड़ा झटका देते हुए अपना सबसे सस्ता 49 रुपए वाले मिनिमम रिचार्ज प्लान को पूरे सर्कल में बंद कर दिए।
उन
जी हाँ दोस्तों, अब आपको Airtel का नंबर एक्टिवेट रखने के लिए यहाँ पे आपको महीने कम से कम 79 रुपए वाले रिचार्ज प्लान से रिचार्ज करवाना होगा, तभी आपका नंबर यहाँ पे एक्टिवेट रहेगा।
हर एक
तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को Airtel के इसी अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों को बताया था कि कुछ सर्कल के बाद अब यहाँ पे Airtel पूरे सर्कल में अपना सबसे सस्ता 49 रुपए वाले मिनिमम रिचार्ज प्लान को बंद कर सकती है। तो आज यहाँ पे दोस्तों Airtel ने पूरे सर्कल से 49 रुपए वाले प्लान को बंद कर दिए, यानी कि दोस्तों 29 जुलाई 2021 से अब आपको Airtel का नंबर एक्टिवेट रखने के लिए महीने कम से कम 79 रुपए वाले प्लान से रिचार्ज करवाना होगा, तभी आपका नंबर यहाँ पे एक्टिवेट रहेगा।
हर एक
तो यहाँ पे दोस्तों Airtel की ओर से कहा गया है कि 49 रुपए वाले प्लान को यहाँ पे इसलिए बंद किया जा रहा है क्योंकि 49 रुपए वाले प्लान में आपको काफ़ी कम टॉक टाइम के साथ साथ काफ़ी कम डेटा मिलते थे, जिससे कि Airtel यूजर्स को यहाँ पे काफ़ी सारे दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था।
उन जिस
तो इसीलिए यहाँ पे Airtel ने 49 रुपए वाले प्लान को बंद करती है।
उन
तो अगर आप एक Airtel यूजर्स हैं और आप यहाँ पे Airtel thanks app या फिर Airtel के वेबसाइट में जाकर देखेंगे तो वहाँ पे आपको 49 रुपए वाला प्लान डिसकंटिन्यू करके दिखाई देगा। यानी कि दोस्तों अब आपको Airtel का नंबर एक्टिवेट रखने के लिए यहाँ पे आपको हर एक महीने कम से कम 79 रुपए वाले रिचार्ज प्लान से रिचार्ज करवाना होगा, तभी आपका नंबर यहाँ पे एक्टिवेट रहेगा।
उन तो
तो मेरे अनुसार दोस्तों यहाँ पे Airtel यूजर्स के लिए काफी बुरी खबर है, क्योंकि दोस्तों अब आपको Airtel का नंबर एक्टिवेट रखने के लिए यहाँ पे आपको कम से कम 79 रुपए वाले प्लान से रिचार्ज करवाना होगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं Airtel के 79 रुपए वाले प्लान में आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको 28 दिन की वैलिडिटी मिलेगी, साथ में 64 रुपए का टॉक टाइम और इसके साथ ही इस प्लान में आपको मिलेंगे 200 MB data.
2
तो वैसे दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या यहाँ पे Airtel को 49 रुपए वाले प्लान को बंद करना चाहिए।
उन और।
Airtel के इस फैसले के बाद आप यहाँ पे Airtel का सिम यूज करेंगे या फिर नहीं। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, फिर मिलूंगा अगले वीडियो में कुछ नया अपडेट को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।